अभी भी बोलता हूँ, जब तक जिंदा रहूंगा सलमान भाई के साथ रहूंगा।
एक बार कैमरे की तरफ देख के डायलॉग बोलना।
जब तक जिंदा रहूंगा सलमान भाई के साथ ही रहूंगा, मरते दम तक।
अच्छा तो।
अपनी जान से भी ज्यादा सलमान की सुरक्षा करते हैं shera. जाने क्या कहा bodyguard shera ने सलमान के साथ अपने रिश्ते को लेकर। salman khan के साथ हमेशा दिखाई देने वाले उनके bodyguard shera भी अब किसी पहचान के मोहताज नहीं है। shera करीब 29 साल से परछाई की तरह सलमान के साथ है। कई मौके पर देखा गया है कि दोनों की बॉन्डिंग लाजवाब है। अब shera ने एक इंटरव्यू में salman khan से अपनी पहली मुलाकात के बारे में बताया। साथ ही उन्होंने ये भी खुलासा किया कि आखिर वो कैसे सलमान के bodyguard बने। अब सालों तक सलमान की सुरक्षा में तैनात रहने के बाद shera का कहना है कि जिस तरह भाई को वो मैनेज करते हैं कोई और नहीं कर सकता है। हाल ही में shera ने बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा, मैं सलमान के साथ पिछले 29 सालों से हूँ। कई बॉडीगार्ड्स एक एक्टर से दूसरे एक्टर के पास जाते रहते हैं, लेकिन मैं इतने सालों से उनके ही साथ हूँ। मुझे नहीं लगता कि कोई और भाई को मैनेज कर सकता है। इंटरव्यू के दौरान shera ने salman khan से अपनी पहली मुलाकात के बारे में बताया। उन्होंने कहा, salman khan से मैं सोहेल के जरिए एक शो के दौरान मिला था। सोहेल salman khan के लिए सुरक्षा चाहते थे क्योंकि एक स्टेज शो में कुछ दिक्कत आ रही थी। उस वक्त मैं पगड़ी बंधा करता था। जब सोहेल भाई ने मुझे देखा तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम सलमान भाई के साथ क्यों नहीं रहते हो। मैं तैयार हो गया और शुरुआत में मैंने उनके साथ रोज नहीं सिर्फ shows के दौरान रहा करता था। हमारा बॉन्ड बहुत मजबूत है। मैं एक सरदार हूँ और वो एक पठान है और हमारी जोड़ी कमाल है। मैंने भाई को कहा था जब तक मैं हूँ तब तक मैं आपकी सेवा करूंगा। shera का असली नाम गुरमीत सिंह है। shera Salman के लिए एक ऐसे bodyguard है जो सलमान के लिए कुछ भी कर गुजर जाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। हर हालात में वो सलमान के साथ एक पहाड़ की तरह खड़े रहते हैं। सलमान की हर मुश्किल के वक्त में shera ने उन्हें बहुत साथ दिया है और इसलिए सलमान ने गुरमीत सिंह को shera नाम दिया है। हालांकि अब वो shera के नाम से ही जाने जाते हैं। उनका जन्म मुंबई में अंधेरी के मनीष नगर में एक सिख परिवार में हुआ था। shera को शुरुआत से ही बॉडी बिल्डिंग का बहुत शौक था। सलमान के साथ आने से पहले उन्होंने मिस्टर मुंबई का खिताब अपने नाम किया था। इसके अलावा वो मिस्टर महाराष्ट्र कॉन्टेस्ट में दूसरे नंबर पर रहे थे।